ये क्लास उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है जो मध्य प्रदेश के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। उसमें आप देखिए MPPSC हो गया, प्रीलिम्स हो गया, आपका मुख्य परीक्षा हो गई, या आप देखते हैं कि शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं वर्ग 1 2 3 के लिए, आपकी पुलिस कांस्टेबल, एसआई दरोगा, पटवारी, जेल प्रहरी, इस तरह की मध्य प्रदेश में अनेकों एग्जाम होते हैं और इन सब में मध्यप्रदेश करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यानी कि मध्य प्रदेश में जो घटनाएं घटती रहती हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपको देखने को मिलेंगे भी अगर आप लोग पुराने क्वेश्चंस पेपर अपने एग्जाम के उठा के देखें। और अभी तक हम लोगों ने पिछले 2 महीने जनवरी 2023 और फरवरी 2023 में जो घटनाएं घटी हैं दोनों महीने को कवर कर लिया है। 2022 की भी जो घटनाएं थी उनको भी 12 महीने को कवर किया हुआ है। तो मध्यप्रदेश मंथली करंट अफेयर्स के नाम से जो प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है उसी में पुरानी सभी क्लासें आपकी डली हुई हैं, वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। आप लोग स्क्रीन पर map भी देख रहे हैं मध्य प्रदेश का। तो मध्य प्रदेश में जो मार्च महीने 2023 में जो घटनाएं घटी हैं उन्हीं का हमें एक ओवरव्यू लेना है, वो महत्वपूर्ण तत्व देखने जो आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण रहेंगे। देखिए यहां आप देख लीजिए, ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आपको मध्य प्रदेश दिखाई दे रहा है बीच में। भोपाल इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। 1 नवंबर को आप लोग मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं और 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके ही छत्तीसगढ़ राज्य बना था। अब आप देखिए मध्य प्रदेश की सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है और इसे आप लोग हृदय प्रदेश भी कहते हैं, इसे आप लोग नदियों का मायका भी कहते हैं, सोया प्रदेश भी कहते हैं, हृदय प्रदेश भी कहते हैं, कोहिनूर प्रदेश कहते हैं, लघु भारत कहते हैं, टाइगर स्टेट कहते हैं, सेंट्रल प्रोविंस कहते हैं, बरार के नाम से जानते हैं। और इसका टोटल क्षेत्रफल अगर आप देखें तो 3,08,245 किलोमीटर में देखने को मिलेगा। कई जगह 3,08,252 वर्ग किलोमीटर भी देखने को मिलता है। ठीक है, यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे 230 सीटें हैं, राज्यसभा में आपकी 11 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 29 सीटें आपको देखने को मिल जाएंगी। इसका हाईकोर्ट जो आपका जबलपुर में देखने को मिलता है मुख्य ब्रांच, और इसकी 2 खंडपीठ हैं, एक आप देखेंगे इंदौर में, दूसरी ग्वालियर में आपको देखने को मिलेगी। चलिए तो मार्च महीने की पहली खबर है हमारी। 1 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सतपुड़ा नेशनल पार्क को best, best wild life destination श्रेणी में इंडिया टुडे का एडिटर्स चॉइस अवार्ड दिया गया है। किसे? सतपुड़ा नेशनल पार्क को।
और जानकारी के अनुसार केंद्रीय संस्कृति और संसदीय कार्य राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने नई दिल्ली में India Today tourism summit and summit and award समारोह में यह अवार्ड प्रदान किया है। और मध्य प्रदेश की ओर से फील्ड डायरेक्टर एल कृष्णामूर्ति और सहायक प्रबंधक tourism board doctor Neelam Rawat ने अवार्ड प्राप्त किया है। और यह अवार्ड सतपुड़ा नेशनल पार्क में पर्यटकों को और अधिक सुविधाएं विकसित करने के लिए प्रेरणा का कार्य करेगा। और याद रखिए, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में स्थित सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान को सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के नाम से भी आप लोग जानते हैं। बाघ संरक्षण केंद्र के रूप में प्रसिद्ध यह क्षेत्र वन्य जीव एवं वनस्पति विविधता से सम, भी समृद्ध है। बाघ के अलावा आप देखें यहाँ तेंदुए, भारतीय बायसन, भारतीय विशाल गिलहरी, सांबर, चीतल, हिरन, नीलगाय, लंगूर, भालू, जंगली सुअर सहित विभिन्न वन्यजीव पाए जाते हैं। उद्यान में ऐतिहासिक एवं पुरातात्विक महत्व की 300 से अधिक गुफाएं भी देखने को मिलेंगी। भोपाल से 210 किलोमीटर, जबलपुर से आप देखें 240 किलोमीटर, नागपुर से 250 किलोमीटर और छिंदवाड़ा से 85 किलोमीटर सड़क मार्ग से अभ्यारण्य तक पहुंचने में आप लोगों को जाएंगे। तो अभ्यारण्य से आप देखेंगे कि बावन किलोमीटर की दूरी पर पिपरिया निकटतम रेलवे स्टेशन और एक इटारसी निकटतम रेलवे जंक्शन है। पचमढ़ी निकटतम बस स्टैंड और अभ्यारण्य का प्रवेश द्वार भी देखने को मिलेगा। तो आपको रास्ता बता रहा है कि कभी जाएं आप लोग तो ऐसे पहुंच सकते हैं। एक मार्च 2023 को मध्य प्रदेश के वित्त मंत्री जगदीप देवड़ा ने मध्य प्रदेश विधानसभा में आप देखें 2023-24 का बजट प्रस्तुत किया है। देखिए बजट को आप लोग ऐसे समझिए, आप लोग आप देखते हैं तो राष्ट्रीय स्तर पर भी बजट आता है और बजट कहने का मतलब होता है कि आगे हमारा जो साल आ रहा है इसका खर्चा क्या रहेगा। आप लोग भी तो अपने परिवार का बजट बना के चलते हैं ना कि अच्छा इस साल में इतना खर्च होने की उम्मीद है, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, समझ रहे हैं आप लोग, उससे कम भी हो सकता है। और जो पिछला साल जो गुजर जाता है उसका जो वित्तीय यानी कि आप देखिए आर्थिक सर्वेक्षण कहते हैं, इकोनॉमिक सर्वे कहते हैं कि क्या इस साल में गुजरे हुए साल में क्या-क्या उपलब्धियां आप लोगों ने हासिल की हैं, तो ये भी याद रखिएगा। और बजट शब्द का उल्लेख हमारे संविधान में नहीं किया गया है, ये आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। बजट शब्द का उल्लेख संविधान में कहीं नहीं देखने को मिलेगा। अगर आर्टिकल 112 को अगर आप लोग पढ़ें, संविधान के आर्टिकल 112 को, तो वार्षिक वित्तीय विवरण की बात की गई है और कहां, राष्ट्रीय स्तर पर। आर्टिकल 112 को पढ़ेंगे तो वार्षिक वित्तीय विवरण की बात की गई है। वही आर्टिकल अगर आप लोग किसे आर्टिकल आगे जाकर आप देखिए 202 को पढ़िए, आर्टिकल 202 को, इसमें राज्यों के लिए वार्षिक वित्तीय विवरण की बात की गई है, बजट की बात की गई है एक तरह से। तो भारत की अर्थव्यवस्था को 5 ट्रिलियन डॉलर की बनाने हेतु राज्य द्वारा पूंजीगत व्यय को बढ़ावा देने हेतु कल कुल बजट का लगभग 20% प्रावधान रखा गया है और जो सकल घरेलू उत्पाद का 4% है। और आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश बजट 2023-24 को आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश की को दृष्टिगत रखते हुए बजट में विभिन्न योजनाएं मिशन मोड में तैयार की गई हैं।
और इसमें आप देखेंगे कि जनता का बजट, बजट तैयार करने हेतु जनता के सुझाव प्राप्त कर बजट में सम्मिलित करने का प्रयास किया गया है। 2023-24 का बजट प्रथम बार ई बजट के रूप में प्रस्तुत किया गया है। अब आप देखिए कि डिजिटल इंडिया की बात हो रही है तो स्वाभाविक सी बात है। कुल विनियोग की राशि आप देखें तो इसमें कितनी देखने को मिलेगी, इसमें आप देखें तीन करोड़ चौदह लाख दो हजार चार सौ चौरासी करोड़ रुपए है, जो विगत वर्ष की तुलना में बारह परसेंट अधिक है। और कुल शुद्ध व्यय आप देखें इसमें तो इक्यासी पॉइंट पाँच सौ तिरपन पॉइंट बासठ करोड़ रुपए का प्रावधान है। और राजस्व अधिक की देखें तो छिहत्तर करोड़ रुपए है। और सकल राज्य घरेलू उत्पाद में से राजकोषीय घाटे का देखें तो जीरो टू परसेंट अनुमानित है। और अनुमानित राजस्व प्राप्तियां अगर आप लोग देखें तो दो लाख, इसमें कितना, दो लाख पच्चीस हजार सात सौ नौ दशमलव नब्बे करोड़ रुपए है, जिसमें राज्य के स्वयं के कर की राशि चार सौ निन्यानवे दशमलव अंठानवे करोड़ रुपए की केंद्रीय करों में प्रदेश का हिस्सा ये आप देखें अस्सी हजार एक सौ तिरसठ, एक सौ तिरासी दशमलव सड़सठ करोड़ रुपए। और करेतर राजस्व में आप देखेंगे चौदह हजार नौ सौ तेरह दशमलव दस करोड़ रुपए। केंद्र से प्राप्त सहायता अनुदान आप देखेंगे चवालीस हजार एक सौ तेरह दशमलव पंद्रह करोड़ रुपए शामिल है इसमें। और दो हज़ार बाईस तेईस चौबीस में दो हज़ार बाईस तेईस की पुनरीक्षित अनुमान की तुलना में राजस्व स्वयं के कर राजस्व में आप देखेंगे कि ग्यारह प्रतिशत की वृद्धि की गई है। क्या की गई है? वृद्धि की गई है। और इसमें आप देखेंगे बजट यहाँ कई बार क्या होता है कि मिसपेंट हो जाता है, कभी कभी आप देखते हैं कि लिखने में गलती हो जाती है। तो यहाँ देखिए कॉमन लगा होगा, यहाँ आप देख रहे हैं क्या, तो तीन लाख चौदह हजार चौबीस दशमलव चौरासी करोड़ रुपये रखा गया है। एक बार फिर सुन लीजिए, क्योंकि इससे क्वेश्चंस कई बार डायरेक्ट पूछ लेता है। तो बजट की कुल विनियोग राशि कितनी है? तीन लाख चौदह हजार चौबीस दशमलव चौरासी करोड़ रुपए रखी गई है। और ये बजट आप देखेंगे कि पिछले साल की तुलना में बारह परसेंट अधिक अधिक है। क्या है? बारह परसेंट अधिक है। और आप देखेंगे मुझे ऐसा खुद लगा कि इतना ज़्यादा कैसे हो सकता है, तीन करोड़ बहुत बड़ी बात होती है, तीन करोड़। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और बजट में कुल शुद्ध व्यय के लिए आप देखें दो लाख इक्यासी हजार पाँच सौ तिरपन दशमलव बयासी करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान किया गया है बजट में। राजस्व अधिकत राशि आप देखिए चार सौ बारह दशमलव छिहत्तर करोड़ है। बजट में राजकोषीय घाटे की अनुमानित राशि पचास हजार सात सौ नौ करोड़ रुपए है। बजट में सकल घरेलू उत्पाद में आप देखिए राजकोषीय घाटे का अनुमान चार दशमलव जीरो दो परसेंट है। और वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के पुनरीक्षित अनुमान की तुलना में राजस्व व्यय ग्यारह परसेंट की वृद्धि अनुमानित की गई है। और दो हज़ार बाईस तेईस के पुनः निरीक्षक अनुमान की तुलना में पूंजीगत परिव्यय में पंद्रह परसेंट की वृद्धि अनुमानित है। चलिए, तो ये आप लोग याद रखिएगा। और देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना हेतु इसमें क्या प्रधानमंत्री आवास योजना हेतु आठ हजार करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत की गई है। कितनी? आठ हजार करोड़ की राशि स्वीकृत की गई है। और ये आप देखेंगे, ये आप लोगों को देखिए ये कहाँ कितना पैसा दिया गया है, ये बात हो रही है आपकी। और 2023-24, 2022-23 की पुनरीक्षित अनुमान की तुलना में ये 15% की वृद्धि है। अनुमानित वर्ष 2023-24 में पूंजीगत परिव्यय राज्य के घरेलू उत्पाद का 4% अनुमानित है। और 2023-24 में राजस्व अधिक राज्य अधिक राज्य के सकल घरेलू उत्पाद का 0.3% और दो हज़ार जो 2023-24 में ब्याज भुगतान कुल राजस्व प्राप्तियों का दस, दस परसेंट है। और इसमें आप लोग देखेंगे ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, तो अनुसूचित जाति सब स्कीम हेतु आप देखेंगे छत्तीस हजार नौ सौ पचास दशमलव सोलह करोड़ रुपए की बात की गई है। और आप देखें अनुसूचित जाति सब स्कीम के लिए हेतु दो लाख माफ करिए छत्तीस हजार नौ सौ पचास दशमलव सोलह करोड़ हो गया, ये छब्बीस हजार अट्ठासी दशमलव इक्यासी करोड़ रुपए हो गया। और सरकारी प्राथमिक शालाओं की स्थापना हेतु आप देखें ग्यारह हजार चार सौ छह करोड़ हो गया। प्रधानमंत्री आवास योजना हेतु आप देखें आठ हजार करोड़ रुपए हो गया। ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेगा कि प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए इस बजट में कितना पैसा देने की बात हुई है। मुख्यमंत्री लाडली लक्ष्मी, मुख्यमंत्री लाडली लक्ष्मी योजना के तहत ये आप देखेंगे लाडली बहना योजना के लिए आप देखेंगे कितना आठ हजार करोड़ रुपए की बात हो रही है। Jal Jeevan mission national rural drinking water हेतु मिशन सात हजार तीन सौ तीन सौ बत्तीस करोड़ रुपए। पंद्रहवें वित्त आयोग के अनुसार अपेक्षित सुधार करने की पर सहायता हेतु छह हजार नौ सौ पैंतीस करोड़ रुपए। माध्यमिक शालाओं हेतु छह हजार सात सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए। अटल कृषि ज्योति योजना के लिए पाँच हजार पाँच सौ बीस करोड़ रुपए। माध्यमिक विद्यालय के द्वारा फाइव एच पी के कृषि पंपों, थ्रेसरों और एक बत्ती कनेक्शन को निःशुल्क विद्युत प्रदाय हेतु प्रतिपूर्ति में चार हजार सात सौ पचहत्तर करोड़ रुपए की बात हो रही है। शासकीय शासकीय सम ये आप देखेंगे शासकीय हाई हाई सेकेंडरी शालाओं हेतु आप देखें चार हजार छह सौ कितने बात हो रही है, चार हजार छह सौ इकतालीस करोड़ रुपए। पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा के अनुसार स्थानीय निकायों को अनुदान हेतु चार हजार एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए। समग्र शिक्षा अभियान के लिए चार हजार उनतालीस करोड़ रुपए। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन हेतु आप देखिए तीन हजार नौ सौ छियानवे करोड़ रुपए। रीवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम के लिए पैंतीस सौ छब्बीस करोड़। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी के लिए आप देखें पैंतीस सौ करोड़ रुपए। अटल गृह ज्योति योजना के लिए पैंतीस सौ करोड़। सीएम राइज स्कूल के लिए बत्तीस सौ तीस करोड़। मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना के लिए बत्तीस सौ तीस करोड़। हाउसिंग फॉर ऑल हेतु अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के लिए दो हजार एक करोड़। सामाजिक सुरक्षा कल्याण हेतु उन्नीस सौ सोलह करोड़। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के लिए आप देखेंगे अट्ठाईस सौ छब्बीस करोड़। सिंचाई पेयजल योजनाओं का सौर ऊर्जीकरण के लिए आप देखें तेरह सौ छप्पन करोड़। न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम विश्लेषण पोष विशेष पोषण आहार योजना हेतु आप देखिए बारह सौ बहत्तर करोड़ रुपए। निवेश प्रोत्साहन योजना हेतु बारह सौ पचास करोड़ रुपए। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धा पेंशन हेतु ग्यारह सौ चवालीस करोड़। आपदा प्रबंधन योजनाओं को बनाए बनाए जाने हेतु ग्यारह सौ इकतीस करोड़। ग्रामीण सड़कों और अन्य जिला मार्गों का निर्माण उन्नयन हेतु दस सौ बीस करोड़। प्रधान मुख्यमंत्री कृषक फसल उपार्जन सहायता हेतु एक हजार करोड़ रुपए। मुख्यमंत्री कौशल अप्रेंटिसशिप योजना के लिए एक हजार करोड़ रुपए। ये आंकड़े ध्यान दीजिएगा थोड़ा। अगली खबर है, एक मार्च 2023 को जनसंपर्क विभाग और भारत सरकार द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बहत्तर पन्ना भूदृश्य प्रबंधन योजना के व्यवस्थित और समयबद्ध कार्यान्वयन के को सुनिश्चित करने के लिए मध्य प्रदेश सरकार के मुख्य सचिव की अध्यक्षता में सभी हितधारकों के सदस्यों के साथ बेहतर पन्ना भूदृश्य परिषद का गठन किया गया है। और सूखा प्रभावित बुंदेलखंड क्षेत्र की सामाजिक आर्थिक समृद्धि के लिए परिवर्तनकारी केन बेतवा लिंक परियोजना के तहत पन्ना टाइगर रिजर्व और आसपास क्षेत्रों में वन्य जीवन और जैव विविधता के संरक्षण के लिए एक व्यापक एकीकृत भूदृश्य प्रबंधन योजना तैयार की गई है। और केन बेतवा लिंक परियोजना के तहत पर्यावरण प्रबंधन योजना, एकीकृत भूदृश्य प्रबंधन योजना के कार्यान्वयन के लिए पर्याप्त वित्तीय प्रावधान निर्धारित किए गए हैं। यह मॉडल विकास भी पर्यावरण भी के मोटो के साथ आप देखिए भविष्य के विकास के लिए एक खाका होगा। और जीपीएल और परिषद का लक्ष्य एक संतुलित दृष्टिकोण के आधार पर विकास प्रक्रिया के साथ एकीकरण के माध्यम से संरक्षण के लिए लाभकारी स्थिति सुनिश्चित करना और विविध हिस्सेदारी पर विचार करना है। और इसका व्यापक उद्देश्य आप देखेंगे प्रमुख प्रजातियों जैसे बाघ, गिद्ध, घड़ियाल के लिए आवास संरक्षण और प्रबंधन की बेहतरी को सक्षम करना, स्थानिक प्राथमिकताओं वन पर निर्भर समुदायों की भलाई के माध्यम से समग्र जैव विविधता संरक्षण के लिए परिदृश्य को मजबूत करना और फीडबैक लूप और अनुकूली प्रबंधन विकल्पों के संदर्भ में एकीकृत भूदृश्य प्रबंधन के तहत प्रजाति विशिष्ट और स्थल विशिष्ट निगरानी रणनीति प्रदान करना। और आप देखेंगे केन बेतवा लिंक परियोजना कार्यान्वयन के लिए ली गई राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य योजना के तहत नदियों को जोड़ने वाली पहली परियोजना है, जो बार बार सूखे की स्थिति का सामना करने वाले बुंदेलखंड के क्षेत्र की सामाजिक आर्थिक समृद्धि के लिए एक परिवर्तनकारी कदम साबित होगी। और परियोजना का उद्देश्य न केवल बुंदेलखंड में जल सुरक्षा प्रदान करना है, बल्कि क्षेत्र के समग्र संरक्षण और विशेष रूप से बाघ, गिद्ध और घड़ियाल जैसे परिदृश्य पर निर्भर प्रजातियों के संरक्षण को सुनिश्चित करना है। और अनुमोदित पर्यावरण प्रबंधन योजना के अनुसार उपाय करने के अलावा भारतीय वन्यजीव संस्थान ने न केवल पन्ना टाइगर रिजर्व बल्कि आसपास के क्षेत्रों में वन्यजीव और जैव विविधता के संरक्षण के लिए एक व्यापक एकीकृत परिदृश्य प्रबंधन योजना तैयार की है। और बेहतर पन्ना भूदृश्य में एकीकृत एकीकृत आप देखेंगे एकीकृत भूदृश्य प्रबंधन योजना भारत की संरक्षण इतिहास संरक्षण इतिहास में शुरू किए जा रहे प्रमुख अद्वितीय संरक्षण उपायों में से एक है ये। तो ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए।
आगे चलते हैं हम लोग अगली खबर की तरफ। ये आप देखिए 4 मार्च 2023 को, 4 मार्च 2023 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में हुए स्वच्छ सु, स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने मध्य प्रदेश की दो जल योद्धाओं अनीता चौधरी और गंगा राजपूत को जल संरक्षण में विशिष्ट योगदान के लिए स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 से सम्मानित किया है। अनिल अनीता चौधरी और गंगा राजपूत हैं। इसके अलावा केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने ग्राम पंचायत नीतू परिहार को स्वच्छता के क्षेत्र में अनुकरणीय प्रदर्शन के लिए स्वच्छ सुजलम शक्ति सम्मान 2023 से सम्मानित किया है। और छिंदवाड़ा जिले की जल सखी अनीता चौधरी को जल जीवन मिशन में पाइप जलापूर्ति के ऑपरेशंस और मेंटेनेंस श्रेणी में पुरस्कार दिया गया। उनके प्रयासों से जिले का ग्राम गढ़मऊ हर घर जल ग्राम घोषित हुआ है। और छतरपुर जिले की जल योद्धा गंगा राजपूत को राष्ट्रीय जल मिशन के तहत पुरस्कार किया गया है। और अपने अथक प्रयासों से उन्होंने ग्राम भोयरा भोयरा की महिलाओं को जागरूकता जागरूक बनाकर लोक भ्रांतियों को दूर करते हुए चंदेलकालीन तालाब को जीवित करने में विशेष योगदान दिया है। और ग्वालियर जिले के सरपंच नीतू परिहार को स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के तहत पुरस्कृत किया गया है। उन्होंने ग्राम पंचायत पुरा बनवा वनवार को ओडीएफ प्लस आदर्श ग्राम बनाने में असाधारण योगदान दिया है। और कार्यक्रम में आप देखिए जल जीवन मिशन, राष्ट्रीय जल मिशन, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण में विभिन्न श्रेणियों में कुल 18 पुरस्कार प्रदान किए गए। कितने? 18 पुरस्कार दिए गए हैं। आगे आप देखिए 4 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश के लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने प्रदेश के रायसेन जिला के सांची विकासखंड के ग्राम नागौरी में सांची शहर को सोलर सिटी बनाने जाने के लिए भूमि पूजन किया है। और लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने बताया कि सांची स्तूप और बौद्ध तीर्थ स्थल के लिए विश्वविख्यात है। अब सांची को विद्युत आवश्यकताओं की पूर्ति और बिजली आपूर्ति में आत्मनिर्भर बनाने के लिए देश की दूसरी और प्रदेश की पहली सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि सांची शहर और आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों के लिए सौर ऊर्जा का उपयोग कर विद्युत का उत्पादन किया जाएगा। और नागौरी में आप देखिए तीन मेगावाट एवं गुलगांव में पाँच मेगावाट का सोलर प्लांट स्थापित किया जा रहा है। और डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने बताया कि सोलर सिटी बनने से सांची की बिजली आवश्यकता की पूर्ति और सौर ऊर्जा से होगी। इसके अलावा सौर street light, garden light, stand light, high mast light, सौर पेयजल कियोस्क, लोक परिवहन के लिए बैटरी चलित ई रिक्शा, चार्जिंग स्टेशन, अक्षय ऊर्जा आधारित संयंत्र, wind turbine, piezo electric generator generators स्थापित किए जाएंगे। क्या किए जाएंगे? जनरेटर्स। आगे देखेंगे अगली खबर है। 8 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर ट्वीट कर बताया कि प्रदेश की सभी महिलाओं के उत्थान और कल्याण के लिए अनेक महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। 8 मार्च को आप लोग अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाते हैं ना। मुख्यमंत्री ने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर महिला कर्मचारियों को 7 दिवस का अतिरिक्त आकस्मिक अवकाश देना दिया जाएगा, जिसे वे अपनी आवश्यकता अनुरूप उपयोग कर सकेंगे। उन्होंने बताया कि कक्षा 10वीं के बाद उच्चतर माध्यमिक और कॉलेज में बेटियों को वित्तीय साक्षरता के लिए पढ़ाया पाठ पढ़ाया जाएगा, जो महिला उन्मुखी होगा। और मुख्यमंत्री ने बताया कि राज्य की तकनीकी शिक्षण संस्थाओं में अध्ययनरत छात्राओं को रोजगार दिलवाने के उद्देश्य से विशेष प्रशिक्षण और जॉब फेयर आयोजित किए जाएंगे। इसके अलावा छात्राओं को डिजिटल और वित्तीय साक्षरता, अंग्रेजी कम्युनिकेशंस और वर्क रेडीनेस का 60 से 80 घंटे प्रशिक्षण दिया जाएगा। और उन्होंने बताया कि बालिकाओं के लिए स्किल ट्रेनिंग की व्यवस्था भी की जाएगी और जिससे मैं आप देखिए हैंडलूम, कढ़ाई, पारंपरिक लोक कलाओं की ट्रेनिंग शामिल होगी। और प्रदेश की महिला हथकरघा और हस्तशिल्प कारीगरों को एन आई डी और निफ्ट निफ्ट संस्थानों के माध्यम से आधुनिक डिजाइन और उन्नत तकनीक का प्रशिक्षण का प्रदान कराया जाएगा। तो ये भी खबर याद रखिएगा। क्या क्या याद रखें, सब याद रखना ही है। 7 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश की संस्कृति, पर्यटन और धार्मिक न्यास और धर्मस्व मंत्री उषा ठाकुर ने बताया कि प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा स्वराज संस्थान संचालनालय के अधीन धर्मपाल धर्मपाल शोधपीठ के अंतर्गत 5 लाख रुपए का एक धर्मपाल राष्ट्रीय सम्मान और दो दो लाख रुपए प्रति पुरस्कार के 3 धर्मपाल राष्ट्रीय पुरस्कार स्थापित किए जा रहे हैं। और याद रखिए, आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत विख्यात चिंतक, इतिहासकार, विचारक धर्मपाल की जन्म शताब्दी वर्ष पर यह निर्णय लिया गया है। और प्रदेश की मंत्री उषा ठाकुर ने बताया कि धर्मपाल राष्ट्रीय सम्मान में भारतीय इतिहास, शिक्षा, धर्मपाल के विचारों के प्रतिपादन के लिए किए गए उल्लेखनीय कार्य और योगदान हेतु व्यक्ति संस्था को सम्मानित किया जाएगा। और इसके अलावा आप देखेंगे कि आधुनिक भारत की राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक इतिहास पर मौलिक कार्य, ऐतिहासिक दस्तावेजों के संरक्षण, परिरक्षण, दस्तावेजीकरण, अनुवाद, प्रचार प्रसार और ग्राम स्वराज, ग्रामीण विकास, सामाजिक सरोकार, स्वदेशी जैसे भारतीय विचारों के क्रियान्वयन के क्षेत्र में सक्रिय व्यक्तियों और संस्थाओं को धर्मपाल राष्ट्रीय पुरस्कार से पुरस्कृत किया जा सकेगा। उषा ठाकुर ने बताया कि 2022-23 में 6 लाख रुपए की 5 सीनियर फेलोशिप और चार लाख बत्तीस हजार रुपये की 7 जूनियर फेलोशिप की घोषणा हुई है, की गई है। और 5 सीनियर फेलोशिप के लिए आमंत्रित प्रस्ताव में 18वीं शताब्दी का भारत, भारत और यूरोप, भारत के अंतर्राष्ट्रीय संबंधों का की ऐतिहासिकता, भारतीय परंपरा में समाज और राज्य राज्य व्यवस्था, औपनिवेशिकता से औपनिवेशिकता से मुक्ति और भारतीय स्वतंत्र और भारतवर्ष की सामाजिक संरचना, अंतर संबंध और सामुदायिक संस्कृतियां, भारत की पंचायती व्यवस्था का इतिहास, भारत की जनपदीय शिक्षा प्रणाली, पशुचारक संस्कृति और भारतीय अर्थतंत्र, घुमंतु, विमुक्त और अर्ध घुमंतु समुदाय के जीवन संस्कृति आदि विषय शामिल थे। और 7 जूनियर फेलोशिप के लिए आमंत्रित प्रस्ताव में मध्य भारत की स्थानिक कथा, गाथा, आख्यान परंपराएं और आप देखिए वाचिक इतिहास, मध्य भारत में विज्ञान और तकनीकी कौशल परंपराएं, मध्य भारत का भाषा परिवार और उनकी पहचान, मध्य भारत में जाति कौशल, कला शिल्प विज्ञान, मध्य भारत में स्थानीय औषधीय व वैद्यकीय ज्ञान परंपरा, मध्य भारत की देशज भेष भेषज ज्ञान संपदा, राष्ट्र निर्माण में घुमंतु समुदायों का अवदान, मध्य भारत की अरण्य जीवन संस्कृति और धरोहर आदि विषय शामिल किए गए हैं इसमें।
अच्छी बात है, बुरी कहाँ से बात है। ये 9 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा ये जानकारी दी गई कि भोपाल के बिशनखेड़ी स्थित मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी में देश की पहली तिरासी मीटर इंटू सत्ताईस मीटर वातानुकूलित इंडोर रेंज में 20 से 27 मार्च तक I S S F world cup rifle pistol shooting championship होगी। और इसमें आप देखेंगे I S S F world cup rifle pistol shooting championship में 33 देशों के 325 खिलाड़ी और 75 ऑफिशियल्स शामिल होंगे। और हाल ही में मध्य प्रदेश में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन किया गया था, जिसमें विभिन्न राज्यों के खिलाड़ियों ने भाग लिया था। और I S S F world cup का आयोजन भारतीय राष्ट्रीय राइफल महासंघ नई दिल्ली की तकनीकी सहयोग से किया जा रहा है। साथ ही तकनीकी सहयोग के लिए S I U S Switzerland के चार एक्सपर्ट भी भोपाल आएंगे। और चैंपियनशिप के लिए मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी में निर्धारित मानकों के अनुसार फाइनल रेंज का निर्माण किया गया है, और जिसमें राइफल और पिस्टल के सभी इवेंट के फाइनल होंगे। और 10 मीटर, 25 मीटर और आप देखिए 50 मीटर की फाइनल रेंज में अत्याधुनिक स्कोरर बोर्ड और टारगेट स्थापित किए गए हैं। और फाइनल रेंज में आप देखिए लगभग 375 दस दर्शकों की बैठक व्यवस्था भी की गई। और याद रहे मध्य प्रदेश राज्य शूटिंग अकादमी बिशनखेड़ी में सैंतीस एकड़ क्षेत्रफल में बनी, जो देश की सबसे अत्याधुनिक शूटिंग अकादमी अकादमी परिसर में छात्रावास भी बनाया गया है और जिसमें लगभग 240 खिलाड़ियों के रुकने की व्यवस्था है। छात्रावास में library, mini gym, dining area, meditation hall, entertainment zone आदि की भी व्यवस्था की गई इसमें। आगे बढ़ते हैं। ये 9 मार्च 2023 को शिवपुरी जिले में स्थित Madhya Pradesh power generating company limited के 60 मेगावाट मेगावाट स्थापित क्षमता के मड़ी खेड़ा जल विद्युत गृह से ने एक सौ छियासठ दशमलव तीस मिलियन यूनिट बिजली उत्पादन कर अपनी स्थापना के बाद अभी अभी आप देखेंगे अभी तक सर्वाधिक बिजली उत्पादन करने का रिकॉर्ड बनाया है। और याद रहे इससे पूर्व मनी मड़ी खेड़ा जल विद्युत गृह द्वारा वित्तीय वर्ष 2011-12 में एक सौ पैंसठ दशमलव छियासी मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन किया गया था। और मड़ीखेड़ा जल विद्युत गृह में आप देखें 20-20 मेगावाट स्थापित क्षमता की तीन इकाइयां हैं। और इसकी प्रथम इकाई आप देखें 28 अगस्त 2006, द्वितीय इकाई आप देखें 9 सितंबर 2006 और तृतीय इकाई 19 अगस्त 2007 को क्रियाशील हुई थी। और यह जल विद्युत गृह शिवपुरी जिले में काली सिंध नदी पर बना है। कंपनी के वार्षिक समारोह में वर्ष 2020 और 2021 में मड़ीखेड़ा जल विद्युत गृह को सर्वश्रेष्ठ जल विद्युत गृह का अवार्ड भी प्राप्त हो चुका है, पुरस्कार भी प्राप्त हो चुका है इसमें। अगली खबर है आपकी 11 मार्च 2023 को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में centre for research and industrial staff of staff performance ने प्रदेश की पांच महिलाओं को अहिल्या अहिल्या सम्मान 2023 प्रदान किया है मध्य प्रदेश में। और पुरस्कार प्राप्त करने वालों में क्रिकेटर सौम्या तिवारी, भरतनाट्यम नृत्यांगना और रंगमंचीय कलाकार तनिष्का हतवलने हैं, टीवी एक्टर शुभांगी अत्रे हैं और गोंडी भित्ति चित्र कलाकार नन कुसिया श्याम और अभिनेत्री एवं गायिका विभा श्रीवास्तव इनमें शामिल हैं। शुभांगी अत्रे एक कार्यक्रम में उपस्थित नहीं हो सकी हैं। तो इन पांच नामों को आप लोग याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। अहिल्या सम्मान 2023 से सम्मानित महिलाओं के परिचय की बात करें तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम की अंडर 19 क्रिकेट सौम्या तिवारी हाल ही में T twenty world cup final की टॉप स्कोरर रही हैं और भरतनाट्यम नृत्यांगना तनिष्का हतवलने कई अंतर्राष्ट्रीय मंच पर देश का प्रतिनिधित्व भी कर चुके हैं। और टीवी एक्टर शुभांगी अत्रे छोटे पर्दे का जाना माना चेहरा है। भाभी जी घर पर हैं सीरियल से विख्यात शुभांगी ने संघर्ष करते हुए अभिनय की दुनिया में जगह बनाई है। और ननकुसिया श्याम ने गोंडी भित्ति चित्र के जरिए मध्य प्रदेश के साथ देश का दुनिया में नाम भी रोशन किया है। अभिनेत्री एवं गायिका गायिका विभा श्रीवास्तव साठ से ज्यादा नाटकों में अभिनय कर चुकी हैं। और मध्य प्रदेश के संस्कृति विभाग द्वारा जनजातीय लोक एवं पारंपरिक कलाओं के क्षेत्र में महिला कलाकारों को सम्मानित करने के लिए राष्ट्रीय देवी अहिल्याबाई सम्मान की स्थापना उन्नीस सौ छियानवे में की गई थी। और इस सम्मान से विभूषित कलाकारों को एक लाख रुपए की राशि और प्रशस्ति पट्टिका प्रदान की जाती है। और देवी अहिल्या सम्मान सृजनात्मक उत्कृष्टता, दीर्घ साधना और कलाकारों की वर्तमान सृजन सक्रियता के आधार पर दिया जाता है। और सम्मान दिए जाने के समय चुने गए कलाकारों का सृजन सक्रिय होना अनिवार्य होता है। क्या होता है? अनिवार्य होता है। और देखिए इस तरह के पुरस्कार किस क्षेत्र में दिए जाते हैं, क्यों दिया गया है, कब शुरू हुआ है और इस किसी को व्यक्ति को अगर दिया गया है तो उनका संबंध किससे है, ये सब जानकारी याद रखा करिएगा, इसी से क्वेश्चंस पूछ लेता है। तेरह मार्च 2023 को मध्य प्रदेश के लोक सेवा प्रबंधन एवं सहकारिता मंत्री डॉक्टर अरविंद सिंह भदौरिया की अध्यक्षता में विधानसभा परिसर में हुई विभाग की परामर्शदात्री समिति की बैठक में बताया गया कि लोक सेवाओं के प्रदान के प्रदान की गारंटी अधिनियम में 48 विभाग की छह सौ छियानवे सेवाएं दी जा रही हैं। और लोक सेवा प्रबंधन सहकारिता मंत्री ने बताया कि नागरिकों द्वारा सीएम हेल्पलाइन पर किए गए आवेदनों का निराकरण किया जा रहा है और लगभग एक करोड़ बाईस लाख से अधिक व्यक्तियों को सीएम हेल्पलाइन से लाभान्वित किया गया है। और सीएम हेल्पलाइन दर्ज में दो करोड़ शिकायतों में से अंठानवे प्रतिशत का निराकरण किया जा चुका है। और सीएम हेल्पलाइन से नागरिकों को व्हाट्सएप के माध्यम से दर्ज शिकायतों की स्थिति और योजना की जानकारी देने की सुविधा भी दी जा रही है। और सीएम जन सेवा में नागरिकों को दैनिक जीवन में सर्वाधिक जनोपयोगी लोक सेवा गारंटी अधिनियम की सेवाएं दी जा रही हैं। और इसमें आप देखें आय मूल निवासी प्रमाण पत्र और चालू खसरा खतौनी, नक्शा एवं भू अधिकार पुस्तिका की प्रतिलिपियों के का प्रदान सीएम हेल्पलाइन नंबर एक सौ इक्यासी पर प्राप्त कॉल पर किया जा रहा है। और राज्य लोक सेवा अभिकरण के कार्यपालिक निदेशक अभिजीत अग्रवाल ने बताया कि पिछले छह माह में लोक सेवा प्रबंधन विभाग द्वारा नागरिकों को बेहतर सेवाएं देने के लिए उल्लेखनीय कार्य किए गए हैं। और प्रदेश में दो सौ तीस लोक सेवा केंद्रों से आधार पंजीयन, चार सौ तीस केंद्रों से आयुष्मान कार्ड बनाए जा रहे हैं।
अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखेंगे कब की है, 15 मार्च 2023 को प्रदेश की पशुपालन डेयरी मंत्री प्रेम सिंह पटेल की अध्यक्षता में हुई पशुपालन विभाग की परामर्शदात्री समिति की बैठक में यह जानकारी दी गई कि प्रदेश में 1 अप्रैल 2023 में से पशु एम्बुलेंस सेवा शुरू हो जाएगी। जिस तरह से आप लोग देखते हैं ना इंसानों के लिए, उसी तरह से पशुओं के लिए भी एम्बुलेंस सेवा शुरू होगी। और पशुपालन विभाग ने एम्बुलेंस में एक डॉक्टर, एक कंपाउंडर, एक ड्राइवर सहित कॉल सेंटर के लिए 1238 लोगों को रोजगार से जोड़ा है। एम्बुलेंस में सभी आवश्यक सुविधाएं रहेंगी। और मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने कहा है कि जिन ग्राम सभाओं में गौशालाओं का व्यवस्थित संचालन नहीं हो रहा है, वहां यह जिम्मेदारी एनजीओ को दी दो को दे दिया जाए। और मंत्री ने कहा है कि ब्लॉक में अलग अलग और छोटी छोटी गौशालाओं की जगह एक बड़ी गौशाला में बेसहारा गायों को रखें और इससे गायों की देखभाल अच्छी होने के साथ गोबर और गौमूत्र अधिक होने से उनकी आत्मनिर्भरता भी बढ़ेगी। उन्होंने कहा है कि 10 गौशालाओं को जोड़कर एक गौवंशीय वन विहार बनाए। और बैठक में पशुपालन की विभिन्न और विभिन्न केंद्रीय और राज्य की गौ, भैंस, बकरी, कुक्कुट पालन आदि योजनाओं की अद्यतन स्थिति पर भी चर्चा की गई है। बकरी पालन में हितग्राही को शासन द्वारा 60% की सब्सिडी दी जाती है और केंद्र शासन की 4 करोड़ रुपए की गौ पालन योजना में 2 करोड़ रुपए की सब्सिडी देने का प्रावधान है। साथ ही प्रदेश की आचार्य विद्यासागर योजना में 10 लाख रुपए तक का ऋण और 5 गायों के लिए दिया जाता है। पायलट प्रोजेक्ट के रूप में डेयरी प्लस योजना विदिशा, रायसेन, सीहोर में लागू की गई है और इसमें अनुसूचित जाति जनजाति को 75% और सामान्य वर्ग को 50% का अनुदान दिया जाता है। और विशेष पिछड़ी जनजातियों बैगा, भारिया और सहरिया को आप देखें 90% का अनुदान दिया जाता है। और पशुपालन मंत्री ने बताया कि प्रदेश में उच्च नस्ल की बच्चियों की संख्या बढ़ाने के लिए ब्लॉक स्तर पर निःशुल्क टीके उपलब्ध कराए जाएंगे और इससे 90% बच्चियों का जन्म होगा और अनावश्यक रूप से नर बछड़ों की संख्या नहीं बढ़ेगी। और इसके अलावा उच्च नस्ल की अधिक दूध वाली देने वाली गायों की भ्रूण प्रत्यारोपण से भी अच्छी गायों की संख्या बढ़ाई जा रही है। और एमपीसीडीसी द्वारा प्रदेश में रोज 7 लाख सांची दूध के पैकेट का वितरण होता है और लगभग 6,800 समितियों से संक्रमित संकलित दूध और उसके उत्पाद में प्रदेश में 1100 मिल्क पार्लर, 530 मिल्क बूथ और 5400 प्राइवेट एजेंसियों से घर घर पहुंचते हैं। और बैठक में बताया गया कि पड़ोसी राज्य राजस्थान में लंपी बीमारी से लगभग 70,000 गाय की मौत हो के बावजूद सतर्कता के चलते मध्य प्रदेश में केवल 696 मृत्यु दर्ज की गई है। लंपी बीमारी से बचाव के लिए गायों को लगाए गए 37,13,000 से अधिक टीकों का इसमें बड़ा योगदान है। एक लंपी रोग आया था ना, उसके कारण। ये आप देखिए 16 मार्च 2023 की घटना है। और राज्य शासन ने केंद्रीय विद्युत मंत्रालय के निर्देशानुसार परिणाम आधारित वितरण क्षेत्र योजना संबंधी डिस्ट्रीब्यूशन रिफॉर्म समिति का पुनर्गठन मुख्य सचिव की अध्यक्षता में किया है।
अपर मुख्य सचिव वन पंचायत एवं ग्रामीण जल संसाधन, वित्त प्रमुख सचिव ऊर्जा नगरीय विकास एवं आवास राजस्व और पर्यावरण को सदस्य एवं प्रबंध संचालक एमपी पावर मैनेजमेंट कंपनी को सदस्य और संयोजक प्रबंध संचालक मध्य प्रदेश पूर्व मध्य पश्चिम क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड को स्थायी आमंत्रित सदस्य बनाया गया है। और समिति द्वारा राज्य स्तर पर योजना की भौतिक और वित्तीय प्रगति, गुणवत्ता की समीक्षा और राज्य मंत्रिपरिषद की को अनुशंसा करना और केंद्रीय विद्युत मंत्रालय द्वारा गठित मॉनिटरिंग कमेटी के अनुमोदन के लिए विस्तृत परियोजना रिपोर्ट पर अनुशंसा की जाएगी इसमें, ठीक है। आगे आप देखेंगे ये 17 मार्च 2023 की घटना है। मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने पंडित उद्धव दास उद्धव दास मेहता वैद्य शास्त्री आयुर्वेद सेवा सम्मान पुरस्कार वितरण समारोह में 2017 से 2021 तक कुल पांच वर्षों के पुरस्कार प्रदान किए हैं। और 2017 के लिए आप देखिए पंडित उद्धव दास मेहता वैद्य शास्त्री आयुर्वेद सेवा सम्मान पुरस्कार जयपुर के स्वर्गीय माधव सिंह बघेल को दिया गया है और जिसे उनके पुत्र अनिकेत बघेल ने प्राप्त किया है। ये माधव सिंह को दिया गया है, जयपुर के हैं, 2017 का है। 2018 की अगर पुरस्कार की बात करें तो शासकीय स्वशासी आयुर्वेद महाविद्यालय उज्जैन को दिया गया है और जिसके संस्थान के प्राचार्य जेपी चौरसिया ने प्राप्त किया है। 2019 का पुरस्कार डॉक्टर रामविलास सोहे गोरा को दिया गया है। 2020 का पुरस्कार रानी दुल्या आयुर्वेद पीजी महाविद्यालय और चिकित्सा भोपाल को दिया गया है और जिसे RD memorial group of institution के चेयरमैन हेमंत चौहान ने प्राप्त किया है। 2021 में यह पुरस्कार आरोग्य भारती लोक न्यास भोपाल को दिया गया है, जिसे राष्ट्रीय सचिव सुनी, सुनील जोशी ने प्राप्त किया है। और पुरस्कार में एक लाख रुपए की राशि दी जाती है और प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। और याद रहे, राज्य में प्रत्येक वर्ष यह सम्मान मध्य प्रदेश के उन व्यक्तियों अथवा संस्थानों को दिया जाता है जिन्होंने आयुर्वेद के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य किया हो और साथ ही जिन संस्थाओं व्यक्तियों ने आयुर्वेद के क्षेत्र में के अनुसंधान और नवाचार किए हो। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। सत्रह मार्च 2023 को मध्य प्रदेश के औद्योगिक क्षेत्र निवेश प्रोत्साहन मंत्री राजवर्धन सिंह दत्ती गांव ने बताया कि केंद्र सरकार ने देश में सात राज्यों में पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क को मंजूरी दी है, जिसमें से एक मध्य प्रदेश धार का धार जिले में स्थापित करने का निर्णय लिया। धार जिले में मेक इन इंडिया को बढ़ावा देते हुए केंद्र सरकार ने देश के सात राज्यों में पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क को मंजूरी दी है। पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क में तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में स्थापित किए जाएंगे। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बारे में ट्वीट करते हुए PM Mitra mega textile park five F farm to fibre to factory to fashion to foreign vision के अनुरूप कपड़ा क्षेत्र को बढ़ावा देगा। और पीएम मोदी ने इसे मेक इन इंडिया और मेक फॉर द वर्ल्ड का बेहतरीन उदाहरण बताते हुए कहा है कि पीएम मित्र योजना मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क कपड़ा क्षेत्र के लिए अत्यधिक बुनियादी ढांचा प्रदान करेगा और करोड़ों का निवेश आकर्षित करेगा और लाखों रोजगार पैदा करेगा। औद्योगिक नीति में निवेश प्रोत्साहन मंत्री राजवर्धन सिंह दत्ती गांव ने कहा है कि फाइव एफ विजन से देशों तक विदेशों तक हमें अपने कपड़ा उद्योग का विस्तार कर सकेंगे। पूरी प्रक्रिया में पहले खर्च बढ़ता था और समय की बर्बादी भी होती थी, लेकिन अब एक ही जगह टेक्सटाइल पार्क होने पर इस पर रोक लगेगी। और पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क के जरिए कपड़ा संबंधी संपूर्ण कार्य यानी कपड़ा तैयार करने से लेकर उसके एक्सपोर्ट तक के सभी कार्य एक ही स्थान पर हो सकेंगे। और इसमें आप देखिए लगभग चार हज़ार चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए का निवेश होगा। यह निर्णय टेक्सटाइल सेक्टर में निवेश को बढ़ावा देने और रोजगार के अनेक अवसर सृजित करने में मददगार भी साबित होगा। इससे चौदह लाख रोजगार के अवसर भी पैदा होंगे। और वैसे भी आपको बताया ना कि भारत को रोजगार लेने वालों से ज़्यादा देने वालों की जरूरत है। बीस मार्च दो हज़ार तेईस को मध्य प्रदेश के जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Madhya Pradesh power generating company limited के ताप विद्युत गृहों में ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में उन्नीस मार्च तक छब्बीस हज़ार तीन सौ छब्बीस दशमलव सात मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन कर पावर जनरेटिंग कंपनी के इतिहास में सर्वाधिक ताप विद्युत उत्पादन का नया रिकॉर्ड बनाया है। और कंपनी के ताप गृहों द्वारा किसी एक वित्तीय वर्ष में किए गए विद्युत उत्पादन में यह अभी तक का सर्वाधिक विद्युत उत्पादन है। इससे पूर्व पावर जनरेटिंग कंपनी ताप विद्युत गृहों का वित्तीय वर्ष दो हज़ार अठारह उन्नीस में छियासी मिलियन मिलियन यूनिट विद्युत उत्पादन किया गया था। और कंपनी ताप विद्युत इकाइयों की विद्युत विशिष्ट तेल खपत माह फरवरी दो हज़ार तेईस तक उन ये आप देखिए उनहत्तर मिली लीटर प्रति इकाई रही है, जो अभी तक की न्यूनतम खपत है। ताप विद्युत इकाइयों का माह फरवरी तक हीट रेट दो हज़ार चार सौ छियासी किलो कैलोरी प्रति इकाई रहा है, जो अभी तक का न्यूनतम है। और कंपनी की बारह विद्युत इकाइयों ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस में सौ दिन या इससे अधिक दिनों तक सतत क्रियाशील रहने का रिकॉर्ड भी बनाया है। अब आप देखिए ऊर्जा की स्वाभाविक सी बात है कि जैसे जैसे आगे बढ़ते जा रहे हैं हमें ऊर्जा की जरूरत हो रही है ना, तो उसी को लेकर बात हो रही है। अगली खबर आप देखेंगे इक्कीस मार्च दो हज़ार तेईस को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में जिला दमोह के कुंडलपुर सिद्ध क्षेत्र और श्री जागेश्वर नाथ तीर्थ क्षेत्र को पवित्र घोषित करने का निर्णय लिया है। कहाँ? दमोह जिले के हैं। कुंडलपुर सिद्ध क्षेत्र के लिए ग्राम पंचायत कुंडलपुर और श्री जागेश्वर नाथ तीर्थ स्थल के लिए ग्राम पंचायत वंदकपुर के क्षेत्र में पवित्र क्षेत्र घोषित किया गया है। और इसके अतिरिक्त मंत्रिपरिषद की बैठक में कई अन्य महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं। मंत्रिपरिषद ने कलाओं से समृद्ध शिक्षा अनुगुंज अंतर्गत विद्यार्थियों की सांस्कृतिक गतिविधियों के लिए दस करोड़ रुपए व्यय करने और योजना की स्वीकृति दी है। अनुगुंज के प्रभाव को देखते हुए इसे प्रदेश स्तर, जिला स्तर और हाई एवं हाई सेकेंडरी स्कूल में आयोजित किए जाने का निर्णय लिया है। और आप देखेंगे कि याद रहे दो हज़ार उन्नीस में भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति का प्रारूप जारी किया गया था और इसमें शिक्षा की गुणवत्ता और पाठ्य सामग्री गतिविधियां पर बहुत अधिक बल दिया गया। स्टीम शिक्षा स्टीम शिक्षा पद्धति के रूप में तथा शिक्षा को कला के माध्यम से समृद्ध करने के उद्देश्य से वित्तीय वर्ष 2019-20, 20-21 और 21-22 में भोपाल स्तर पर एक एक उच्च गुणवत्ता युक्त सांस्कृतिक थिएटर कार्यक्रम अनुगुंज आयोजित किया गया था। और मंत्रिपरिषद ने संस्कृति विभाग द्वारा कलेक्टर ग्वालियर के माध्यम से मध्य भारत हिंदी साहित्य सभा को हिंदी भवन के निर्माण के लिए सात करोड़ रुपए का अनुदान दिए जाने का निर्णय लिया। और वित्तीय वर्ष 2022-23 की प्रथम अनुपूरक अनुमान अंतर्गत नवीन योजना 9904 हिंदी भवन निर्माण हेतु सहायता के लिए बजटीय प्रावधान दो करोड़ रुपए मध्य भारत भारतीय हिंदी साहित्य सभा को दिए जाएंगे इसमें। और मंत्रिपरिषद ने जिला निवाड़ी में नवीन अनुविभाग अनुविभाग पृथ्वीपुर बनाने की स्वीकृति दी है। नवीन अनुभाग में तहसील पृथ्वीपुर का संपूर्ण सिस्टम में समाविष्ट होगा और साथ ही मूल अनुभाग अनुविभाग निवाड़ी में तहसील निवाड़ी और तहसील ओरछा का संपूर्ण क्षेत्र समाविष्ट होगा। और मंत्रिपरिषद ने जिला भिंड में नवीन तहसील अमायन के गठन का निर्णय लिया है और वर्तमान तहसील मेहगांव के चौंसठ ग्रामों का अपवर्जन कर नवीन प्रस्तावित तहसील अमायन में समाविष्ट करते हुए नई तहसील बन बनेगी। और मंत्रिपरिषद ने जिला सिंगरौली में नवीन तहसील दूधमनिया दूधमनिया गठित करने का निर्णय लिया है। नवीन तहसील में तहसील चितरंगी के कुल चौंतीस पटवारी हल्के समाविष्ट होंगे। और मंत्रिपरिषद ने जिला सागर में नवीन तहसील बांदरी के गठन की स्वीकृति दी है और तहसील में तहसील मालथौन के कुल 28 हल्के समाविष्ट होंगे इसमें। और मंत्रिपरिषद द्वारा प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर बनाने के उद्देश्य से एक सौ चौरासी स्वास्थ्य संस्थाओं, दस सिविल अस्पताल, छह सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, ग्यारह प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, एक सौ सत्तावन उप स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना और उन्नयन का अनुमोदन किया गया है। और मंत्रिपरिषद द्वारा मध्य प्रदेश जल निगम द्वारा नौ नवीन परियोजनाओं के क्रियान्वयन इकाइयों के गठन की स्वीकृति दी है। और साथ ही वर्तमान में कार्यरत पंद्रह और गठित होने वाली नौ नवीन परियोजनाएं परियोजना क्रियान्वयन इकाइयों के लिए विभिन्न पदों को की भी स्वीकृति दी गई है। क्या की गई है? स्वीकृति दी गई है। 22 मार्च 2023 को राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने कला के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए मध्य प्रदेश की प्रसिद्ध बैगा चित्रकार जोधैया बाई बेगा को वर्ष 2023 के पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया है। और राष्ट्रपति भवन में भवन में पद्म पुरस्कारों के नागरिक अलंकरण समारोह के प्रथम चरण में यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। और जनजातीय कला को संरक्षित कर अंतर्राष्ट्रीय पहचान प्रदान करने के लिए उमरिया की बैगा जनजातीय कलाकार जोधैया बाई को कला के क्षेत्र में पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किया गया है। और जोधैया बाई बेगा दशकों से अपने चित्रकला से पारंपरिक बैगा जनजातीय संस्कृति और दर्शन को लोकप्रिय बना रही है। और याद रहे, 8 मार्च 2022 को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने महिला सशक्तिकरण की दिशा में असाधारण कार्य के लिए जोधइया बाई बैगा को नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया था। और आप देखेंगे कि 25 जनवरी 2023 को गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर 2023 के देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों, पद्म पुरस्कारों की घोषणा की गई थी और इनमें जोधइया बाई बैगा सहित प्रदेश के चार विभूतियों को पद्मश्री अवार्ड के लिए चुना गया था। और देश के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कारों में पद्म पुरस्कार भी शामिल है। पद्म पुरस्कार तीन श्रेणियों में आप देखिए, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री के रूप में दिए जाते हैं। और प्रत्येक वर्ष गणतंत्र दिवस के अवसर पर पुरस्कारों की घोषणा की जाती है। और यह पुरस्कार कला, सामाजिक कार्य और सार्वजनिक मामले, विज्ञान, इंजीनियरिंग, व्यापार और उद्योग, चिकित्सा, साहित्य और शिक्षा, खेल, सिविल सेवा आदि जैसे विभिन्न विषयों और गतिविधियों के क्षेत्र में दिया जाता है। ये शुरू हुआ था उन्नीस सौ चौवन से। और असाधारण और विशिष्ट सेवा के लिए पद्म विभूषण, उच्च स्तर की विशेष सेवा के लिए पद्म भूषण और किसी भी क्षेत्र में विशिष्ट सेवा के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया जाता है। यह पुरस्कार भारत के राष्ट्रपति द्वारा औपचारिक समारोह में प्रदान किए जाते हैं, जो आमतौर पर आप देखेंगे कि हर साल मार्च अप्रैल के आसपास राष्ट्रपति भवन में आयोजित किए जाते हैं। देख लीजिए, ये चित्र भी दिखाई दे रहा है आपको। अगली खबर है, 23 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश के जनसंपर्क जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार केंद्रीय जल आयोग ने मध्य प्रदेश की बालाघाट और सिवनी जिले से जुड़ी महत्वाकांक्षी संजय सरोवर सिंचाई परियोजना के प्रस्ताव के प्रथम चरण की स्वीकृति दे दी है। जल आयोग ने परियोजना की साध्यता का अनुमोदन भी किया है। और आप देखेंगे इसमें प्रथम चरण की स्वीकृति से बालाघाट सिवनी जिले के करीब 300 गांव को लाभ होगा और इनमें बालाघाट जिले के 117 गांव, साथ ही दोनों जिलों के 11,000 हेक्टेयर अतिरिक्त भूमि में सिंचाई हो सकेगी। और संजय सरोवर सिंचाई योजना में तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है और इससे नहरों के सीमेंटीकरण, सुदृढ़ीकरण और आधुनिकीकरण से संबंधित कार्य किए जाएंगे। और याद रहे, प्रदेश के परसवाड़ा विधानसभा क्षेत्र की ताई बाई तट नहर प्रणाली संजय सरोवर परियोजना का एक भाग है। इस नहर प्रणाली का निर्माण उन्नीस सौ अंठानवे से वर्ष 2005 तक किया गया था और वर्तमान में इस नहर प्रणाली की मुख्य नहर, वितरण नहरें, उप वितरण नहरें अब तक क्षतिग्रस्त हो चुकी हैं। इनकी मरम्मत भी कराई जाएगी। क्या कराई जाएगी? मरम्मत भी। आगे आप देखेंगे, ये 23 मार्च 2023 की घटना है। मध्य प्रदेश के जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार केंद्र सरकार द्वारा गत वर्ष देश में चलाए गए ईट राइट चैलेंज प्रतियोगिता का परिणाम प्रकाशित हुआ है, जिसमें देश भर से शामिल 260 जिलों में भोपाल को द्वितीय स्थान मिला है। आपके भोपाल को दूसरा स्थान। ईट राइट चैलेंज प्रतियोगिता की सूची में प्रथम 50 जिलों में मध्य प्रदेश के 10 जिले शामिल हैं। इनमें ग्वालियर पांचवें, उज्जैन आठवें स्थान पर है। आगामी 7 जून को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री द्वारा प्रतियोगिता के अग्रणी जिलों को नोडल अधिकारियों को पुरस्कृत भी दिया जाएगा। और याद रहे, मिलावट से मुक्ति अभियान में से प्रदेश में अधिक संख्या में नमूना संग्रहण, खाद्य अनुज्ञप्ति की संख्या में वृद्धि के लिए शिविर लगाना, खाद्य सुरक्षा के लिए जागरूकता अभियान जैसे कार्य निरंतर किए जा रहे हैं और जिसके परिणाम स्वरूप ईट राइट चैलेंज प्रतियोगिता में जिलों में सराहनीय उपलब्धि प्राप्त की है। और आमजन के खान पान की आदतों में सकारात्मक बदलाव और खाद्य प्रतिष्ठानों में आत्म अनुपालन की प्रवृत्ति को बढ़ावा देने के उद्देश्य से 1 मई 2022 से 15 नवंबर, नवंबर 2022 तक चलाए गए देशव्यापी ईट राइट चैलेंज की विभिन्न गतिविधियों का संचालन किया गया है।
और आप देखिए प्रतियोगिता में अनुगप्ति पंजीयन की संख्या बढ़ाना, नमूना संग्रहण, मिलेट रेसिपी फोर्टिफिकेशन प्रदर्शन, ईट राइट कैंपस स्टेशन प्रमाणन, भोग प्रमाणन, हाइजीन रेटिंग, नवाचारी गतिविधियों को पृथक पृथक अंक प्रदान किए गए हैं। और चैलेंज के अंतर्गत भोपाल के कलेक्टर द्वारा प्रारंभ किए गए न्यूज पेपर में दे खाना तो बोलो ना ना, उज्जैन जिले के दो में में दो ना, जैसे आप देखें दोने में दो ना नवाचार को भारतीय खाद्य संरक्षा और मानव प्राधिकरण नई दिल्ली द्वारा सराहा गया। इस दौरान देश में प्रथम ईट राइट मिलेट मेला में भी भोपाल में आयोजित किया गया और अंतर्राष्ट्रीय मिलेट श्री अन्न वर्ष के दौरान मध्य प्रदेश में अनेक स्थानों पर मिलेट मेले भी लगाए जा रहे हैं। अच्छी बात है। ये अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखेंगे 24 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार टीबी के केसेस में कमी लाने पर प्रदेश के 11 जिलों को उत्तर प्रदेश के वाराणसी में हुए वर्ल्ड टीबी समिट में पुरस्कार दिए गए हैं। और प्रदेश के इन 11 जिलों में धार, मंदसौर और नीमच जिले को 60% से अधिक कमी लाने के लक्ष्य को प्राप्त करने पर स्वर्ण पदक, शाजापुर, बैतूल, इंदौर और देवास जिले को टीबी केसेस में 40% कमी लाने पर रजत पदक और नरसिंहपुर, मुरैना, होशंगाबाद, मंडला जिले को 20% कमी लाने पर कांस्य पदक दिया गया है। और याद रहे 2022-23 के लिए प्रदेश से 30 जिलों के नामांकन किया गया था। और केंद्र सरकार ने 2025 तक क्षय मुक्त यानी कि टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा है। और 2015 को आधार वर्ष मानते हुए टीबी के मामलों में सराहनीय कमी लाने वाले राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को विभिन्न श्रेणियों में सर्टिफिकेट, पदक, प्रोत्साहन राशि से पुरस्कृत प्रदान करने के लिए सर्टिफिकेशन की प्रक्रिया शुरू की गई है। इसमें आगे चलते हैं हम लोग। ये 26 मार्च 2023 को केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने सोशल मीडिया पर जानकारी साझा करते हुए बताया कि मध्य प्रदेश की रीवा जिले के सुंदर राजा सुंदर राजा आम और मुरैना की गजक को जीआई टैग मिला है। ये रीवा जिले के सुंदर राजा आम और मुरैना की गजक, मुरैना की गजक भी आप लोग फेमस देखते हैं और आम भी फेमस ही है। और याद रहे सुंदर राजा आम मध्य प्रदेश की रीवा जिले के गोविंदगढ़ कस्बे में बहुतायत में होता है। फलों के राजा आम की यह विशेष प्रजाति है और सुंदर राजा सिर्फ भारत के लोग ही पसंद नहीं करते हैं बल्कि विदेशों में भी इसकी चर्चा होती है। सुंदर राजा आम की खासियत यह है कि यह बिना रेशे वाला होता है और इसमें पाई जाने वाली शर्करा का प्रकार कुछ ऐसा है कि इसमें शुगर के मरीज भी खा सकते हैं। और विंध्य क्षेत्र की शान समझे जाने वाले सुंदर राजा आम का उत्पादन पहले रीवा जिले के गोविंदगढ़ किले के बगीचों में होता था, लेकिन कालांतर में गोविंदगढ़ इलाके के साथ ही रीवा शहर से लगे कुठुलिया फल अनुसंधान केंद्र में भी बहुतायत मात्रा में इसकी खेती की जाती है। हालांकि गोविंदगढ़ के बागों में होने वाले सुंदर राजा आम हल्का सफेद रंग लिए होता है, जबकि रीवा के कुठुलिया फल अनुसंधान में उत्पादित होने वाला सुंदर राजा आम हल्का हरा होता है। और सुंदर सुंदर राजा आम की लोकप्रियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उन्नीस सौ अड़सठ में इस आम के नाम पर डाक टिकट भी जारी हुआ था। वहीं मुरैना की गजक एक प्रकार की मिठाई है और ये अगर गजक के साथ मुरैना का नाम जुड़ जाए तो इसे क्वालिटी और स्वाद के लिए सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। इसलिए मुरैना की गजक का स्वाद पूरे देश में प्रसिद्ध है। और गजक बनाने का काम मुरैना मुख्य उद्योग है। मुरैना जैसे छोटे जिले में लगभग गजक की एक हज़ार से अधिक दुकानें हैं।
और अगर गुड़ और तिल से बनी मिठाइयों की बात करें तो गजक को श्रेष्ठ माना जाता है और इस गजक गजक का इस्तेमाल लोग पूरे साल करते हैं, लेकिन सर्दियों में इसे खाना गुणकारी भी माना जाता है। और याद रहे, हाल ही में दिल्ली में प्रगति मैदान में लगी फूड फेस्टिवल में मुरैना की गजक को इटली, दुबई, ब्रिटेन से आए डेलीगेट्स ने काफ़ी पसंद किया है। और किसी भी रीजन का जो क्षेत्रीय उत्पाद होता है उसे उस क्षेत्र की पहचान होती है। उस उत्पाद की ख्याति जब देश दुनिया में फैलती है तो उसे प्रमाणित करने के लिए एक प्रक्रिया होती है जिसे जीआई टैग यानी कि जियोग्राफिकल इंडिकेटर, भौगोलिक संकेतक कहते हैं। और किसी क्षेत्र के किसी खास उत्पाद की प्रमाणीकरण प्रक्रिया वर्ष 2003 में शुरू की गई थी, इसलिए जीआई टैग दो को 2003 में शुरू किया गया था। भारत में सबसे पहला जीआई टैग 2004 में पश्चिम बंगाल की दार्जिलिंग टी को दिया गया था, चाय को। और किसी भी क्षेत्र में विशेष वस्तु को उस जो उस क्षेत्र के अलावा कहीं और नहीं पाई जाती उसे विशेष पहचान दिलाने के लिए जीआई टैग दिया जाता है। और जीआई टैग उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग द्वारा जारी किया जाता है, जो वाणिज्य मंत्रालय के तहत संचालित होता है। सुंदरजा आम मुरैना की गजक के साथ ही छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले के नागरिक दो दूबराज चावल को भी जीआई टैग मिला है। और छत्तीसगढ़ आप लोगों को मालूम है कि एक नवंबर सन 2000 तक आपका ही हिस्सा था, एक नवंबर सन 2000 में अलग हुआ था ये। ये 27 मार्च 2023 को प्रधान मुख्य वन संरक्षक वन प्राणी जे एस चौहान ने बताया कि नामीबिया से नामीबिया से कूनो राष्ट्रीय उद्यान में छोड़ी गई मादा चीता सादा सासा सासा के गुर्दों में संक्रमण होने की वजह से मृत्यु हो गई है। इस मादा चीता के गुर्दे में संक्रमण भारत आने के पहले से ही था। ये नामीबिया दक्षिण अफ्रीका से जो चीते लाए गए हैं ना कूनो राष्ट्रीय अभ्यारण्य में और उद्यान में, जो आपको कहाँ श्योपुर में देखने को मिलता है। प्रधान मुख्य वन वन रक्षक वन्य प्राणी चौहान ने बताया कि चीता के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए तैनात पशु चिकित्सक द्वारा मादा चीता के स्वास्थ्य परीक्षण में उपचार की आवश्यकता पाई गई थी और फलस्वरूप उसी दिन उसे क्वारंटाइन भी बाड़े में लाया, लाया गया था। चीता का स्वास्थ्य परीक्षण वन विहार राष्ट्रीय उद्यान में स्थित लैब में अत्याधुनिक मशीनों से किया गया था। खून के नमूनों की जांच नमूनों की जांच से यह जानकारी प्राप्त हुई कि सा, सासा के गुर्दों में संक्रमण है। और जे एस चौहान ने बताया कि भारतीय वन्यजीव संरक्षण देहरादून के वरिष्ठ वैज्ञानिक कूनो राष्ट्रीय उद्यान प्रबंधक द्वारा चीता कंजर कंजर्वेशन फाउंडेशन नामीबिया से सा, सा की ट्रीटमेंट हिस्ट्री प्राप्त होने पर ज्ञात हुआ कि 15 अगस्त 2022 को नामीबिया में खून के नमूने की अंतिम जांच में में भी क्रे क्रेटिटिन क्रेटिनिन का स्तर 400 से अधिक पाया गया था, जिससे यह पुष्टि हुई कि सासा को गुर्दे की बीमारी भारत आने के पहले हुई थी। और आप देखेंगे कि 22 जनवरी 2023 से सासा की मृत्यु के समय तक कूनो राष्ट्रीय उद्यान के सभी प्राणी चिकित्सकों और नामीबिया विशेषज्ञ डॉक्टर इलाई बोकर द्वारा लगातार तीन दिन रात उपचार किया गया। नामीबिया से लाए गए शेष सात चीता, जिनमें तीन नर और एक मादा, ए स्वच्छ स्वच्छंद विचरणों के लिए खुले वन क्षेत्रों में छोड़े गए, पूरी तरह से स्वस्थ सक्रिय रहकर शिकार कर रहे हैं। दक्षिण अफ्रीका से लाए गए सभी बारह चीते वर्तमान में क्वारंटाइन बाड़ों में स्वस्थ और सक्रिय हैं। और याद रहे, प्रधानमंत्री मोदी साहब ने 17 सितंबर 2022 को श्योपुर के कोनो कूनो नेशनल पार्क में नामीबिया से लाए गए आठ चीतों को बाड़े में छोड़ा था। ये मादा चीता आप देखिए सात।
ये 28 मार्च 2022 की 23 की घटना है। मध्य प्रदेश की मंत्रिपरिषद की बैठक में जल संसाधन विभाग की चेंटीखेड़ा बेहद सिंचाई परियोजना को मंजूरी दी गई है और वहीं बेहद परियोजना नियंत्रण मंडल की 119वीं बैठक में दोरी सागर मध्यम परियोजना और बहुती नगर परियोजना का शेष निर्माण कार्य को मंजूरी प्रदान की गई है। और इसमें आप लोग देखेंगे जल संसाधन विभाग की चेंटीखेड़ा दोरी और बहुती नहर परियोजनाओं से प्रदेश में अस्सी हजार हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई क्षमता निर्माण होगा। और चेंटीखेड़ा बेहद सिंचाई परियोजना श्योपुर जिले में चेंटीखेड़ा बेहद सिंचाई परियोजना की अनुमानित लागत पाँच सौ उनतालीस करोड़ रुपए है। योजना के अंतर्गत आप देखिए सड़सठ दशमलव अठासी एम सी एम के मिट्टी के बांध निर्माण और पाइप लाइन का निर्माण किया जाना है। परियोजना से पंद्रह हजार आप देखिए तीन सौ हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई की जा सकेगी। और दोरी सागर मध्यम परियोजना सतना में प्रस्तावित दोरी सागर मध्यम परियोजना की अनुमानित लागत एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए है। और परियोजना के अंतर्गत जलाशय निर्माण, पाइप नहर प्रणाली का निर्माण किया जाएगा। 36 माह की अवधि में पूरे होने वाली परियोजना से सतना जिले के लगभग आप देखेंगे 7,200 हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध होगी। और आप देखिए बहती नहर परियोजना सतना जिले में बहुती नहर परियोजना का शेष निर्माण कार्य किया जाना है। और बहुती नहर प्रणाली बाण सागर जलाशय निक-, से निकलती है, जिससे आप देखिए रीवा सतना जिले के पैंसठ हजार, पैंसठ हजार हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचित किया जा सकेगा। परियोजना की अनुमानित लागत आप देखिए तीन सौ इक्यावन करोड़ अड़तालीस लाख अस्सी हजार रुपये इसकी रखी गई है। आगे आप देखेंगे एक खबर 28 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश विज्ञान प्रौद्योगिकी परिषद के वरिष्ठ प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर जी डी बैरागी ने बताया कि विज्ञान के क्षेत्र में एक नया कीर्तिमान स्थापित करते हुए नवाचार के क्रम में मैप कॉस्ट ने से ने वन विभाग के सहयोग से फॉरेस्ट बायोमास की मैपिंग का कार्य शुरू किया है। और खास बात यह कि मैप कास्ट द्वारा दी जाने वाली इस मैपिंग से मिले परिणाम का कैलिब्रेशन और वैलिडेशन मिलान जनवरी 2024 में लॉन्च होने वाले निसार सैटेलाइट डाटा से किया जाएगा। यह सैटेलाइट नासा इसरो के संयुक्त तत्वाधान में शुरू किए गए NASA ISRO synthetic aperture radar project का हिस्सा है। नासा अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी है और इसरो आप देखें भारत की इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है। और आप देखते हैं कि इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी, बेंगलोर में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। वरिष्ठ प्रधान वैज्ञानिक ने बताया कि सैटेलाइट के में मुख्य रूप से दो बैंड एल और एस भेजे जा रहे हैं। एक हेक्टेयर के प्लांट से प्लॉट से प्राप्त किए गए डेटा का मिलान सैटेलाइट के एल बैंड सेंसर के माध्यम से किया जाएगा। यह मध्य प्रदेश के लिए वन बायोमास आकलन के लिए उपयोगी होगा। या बायोमास की मैपिंग सैटेलाइट के माध्यम से भी जांच कर सकेंगे। और आप देखेंगे डॉक्टर बैरागी ने बताया कि यह काम मैप कास्ट और इसरो की टीम द्वारा किया जा रहा है। फॉरेस्ट बायोमास की मैपिंग के लिए नर्मदापुरम जिले को चिन्हित किया गया है और यह एक हेक्टेयर के 10 प्लांट प्लॉट पर स्थायी तौर पर मैपिंग का कार्य किया जाएगा और स्थायी प्लॉट्स पर वर्ष में एक बार भौतिक रूप से बायोमास मैपिंग का कार्य किया जाएगा। और इसमें आप देखिए पेड़ की ऊंचाई, मोटाई, शाखाओं की गिनती आदि को नापकर बायोमास निकाला जाएगा। डॉक्टर बैरागी ने बताया कि इस परियोजना से प्राप्त परिणाम से सैटेलाइट से वन बायोमास की मैपिंग की जा सकेगी और जिसका उपयोग वन और पर्यावरण संरक्षण में होगा इसका उपयोग। आगे चलते हैं, अगली खबर आप देखेंगे। 28 मार्च 2023 को मध्य प्रदेश के किसान कल्याण एवं कृषि विकास मंत्री कमल कमल पटेल ने मध्य प्रदेश को फार्म गेट ऐप के लिए दिल्ली में मिला अवार्ड मुख्यमंत्री सिंह शिवराज सिंह चौहान साहब को सौंपा है। और याद रहे, मध्य प्रदेश को कंप्यूटर सोसाइटी ऑफ इंडिया द्वारा राज्य सरकारों के प्रोजेक्ट के रिग्री में फार्म गेट ऐप के लिए बीसवां C S I C I G E governance award 2020 प्रदान किया गया है। यह ऐप एंड्रॉइड बेस्ड एप्लीकेशन है, इसे किसान अपने एंड्रॉइड मोबाइल पर निःशुल्क डाउनलोड कर सकता है। इससे किसान अपनी मर्जी अनुसार अपने उपज को अपने घर, खलिहान, गोदाम से विक्रय में सक्षम होगा और किसानों को अपनी उपज को मंडी में लाकर विक्रय करने के साथ साथ घर बैठे अपनी उपज अपने दाम पर विक्रय की आज़ादी मिल, मिली है। और मध्य प्रदेश ऐसा करने वाला देश में इकलौता राज्य है। उक्त प्रणाली को भारत सरकार द्वारा बहुत सराहा गया है। और मध्य प्रदेश की कृषि उपज मंडी समितियों में संचालित एमपी फार्म गेट ऐप प्रदेश की आठ मंडियों भोपाल, हरदा, इंदौर, देवास, गुना, सागर, जबलपुर, सतना में 1 अगस्त 2022 से पायलट के रूप में एंड्रॉइड ऐप के माध्यम से प्रारंभ किया गया है। और साथ साथ ही 27 सितंबर 2022 से उज्जैन मंडी को पायलट योजना में शामिल किया गया है। एमपी फार्म गेट ऐप का मध्य प्रदेश की समस्त दो सौ उनसठ कृषि उपज मंडी समितियों में संचालित किया जा रहा है। और एमपी फार्म गेट ऐप का उपयोग कर बारह हज़ार नौ सौ इक्यासी कृषकों द्वारा चौरा चौंसठ क्विंटल लाख क्विंटल विभिन्न कृषि उपज विक्रय किया गया है। और फार्म गेट से किसानों के से सीधा क्रय पूर्व में सौदा पत्रक पोर्टल के माध्यम से अप्रैल 2021 में किया गया था और धीरे धीरे इस ऐप का प्रयोग ज़्यादातर किसानों द्वारा किया जाने लगा और अब तक इस ऐप का उपयोग कर मंडी प्रांगण में 16% तक की आवक हो चुकी है। किसानों के लिए अच्छी बात है। अगली खबर आप देखेंगे, उन्नीस उनतीस मार्च 2023 को मध्य प्रदेश जनसंपर्क विभाग की ने द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार प्रदेश की लोक कला और शिल्प की संरक्षण प्रचार प्रसार के लिए उद्देश्य से खजुराहो में निर्मित शिल्प ग्राम को केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा सम्मानित किया गया है। और जानकारी के अनुसार प्रदेश स्वदेश दर्शन योजना में शिल्प ग्राम को सर्वश्रेष्ठ शिल्प हाट स्मारिका सॉफ्ट कैटेगरी में रनर अप के रूप में चयनित किया गया है। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा नई दिल्ली स्थित होटल अशोक में चिंतन शिविर में केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी ने अपर प्रबंध संचालक टूरिज्म बोर्ड विवेक श्रोत्रिय को प्रशस्ति पत्र प्रदान किया है। और प्रमुख सचिव पर्यटन और संस्कृति शिवशेखर शुक्ला ने कहा है कि शिल्प ग्राम संस्कृति, लोक कला और शिल्प के संरक्षण शिल्पकारों के प्रोत्साहन के लिए प्रमुख केंद्र के रूप में स्थापित हो रहा है। और पर्यटन मंत्रालय द्वारा शिल्प ग्राम को सराहा जाना हमें कला और संस्कृति के प्रचार प्रसार और संरक्षण के लिए नित्य नवाचार करने के लिए प्रेरित करेगा ये, तो ये अच्छी बात है।
आगे बढ़ते हैं। ये 27 से 29 मार्च 2023 को नई दिल्ली में हुए आठवें स्मार्ट सिटी इंडिया 2023 एक्सपो में सोलह कुल 16 कैटेगरी में मध्य प्रदेश की स्मार्ट सिटीज को सात कैटेगरी में अवार्ड मिले हैं। कौन कौन से राज्य नगरीय राजकीय नगरीय प्रशासन विकास आयुक्त भरत यादव ने बताया कि स्मार्ट सिटी इंदौर और जबलपुर को दो दो, भोपाल, सागर, उज्जैन को एक एक अवार्ड मिला है। स्मार्ट सिटी इंदौर को बेस्ट स्टार्टअप और best waste water management category, Jabalpur को गवर्नेंस इकोनॉमी और सिटी लीडर कैटेगरी में अवार्ड मिला है। इसी तरह स्मार्ट सिटी भोपाल को स्मार्ट पार्किंग कैटेगरी, सागर को क्लीन सिटी कैटेगरी, उज्जैन को उज्जैन महाकाल महालोक के लिए विशेष अवार्ड प्राप्त हुआ है। और अवार्ड के लिए 16 कैटेगरी में नॉमिनेशन जनवरी से फरवरी 2023 तक किए गए हैं। और नॉमिनेशन कैटेगरी में governance and economy award, smart urban mobility, best water management, best city leader, best health care initiative, clean city, digital city, public private partnership, safe city, smart city of the year, smart energy project और project, smart waste disposal special category, best best startup initiative, smart parking initiative और पीपीपी इनिशिएटिव कैटेगरी में शामिल किया गया है इसमें। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखिए इकतीस मार्च 2023 को मध्य प्रदेश सा, सामान्य प्रशासन विभाग ने आदेश जारी कर प्रदेश के निगम, मंडल प्राधिकरण आयोग कमेटी और बोर्ड के अध्यक्षों उपाध्यक्षों को क्रमशः कैबिनेट और राज्य मंत्री का दर्जा प्रदान किया है। और सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी आदेश के अनुसार निम्नलिखित निगम, मंडल प्राधिकरण आयोग कमेटी बोर्ड के अध्यक्ष को कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्रदान किया गया है। कृष्ण मोहन मोहन सोनी ये अध्यक्ष हैं भोपाल विकास प्राधिकरण के, वेद प्रकाश शर्मा अध्यक्ष हैं योग आयोग के, रामदयाल प्रजापति अध्यक्ष हैं माटी कला बोर्ड के, भागचंद उइके अध्यक्ष हैं राज्य प्रवासी आयोग के, भगवान दास गोंडाने ये अध्यक्ष हैं श्री कल्याण मंडल के, घनश्याम पिरोनिया ये अध्यक्ष बॉस विकास प्राधिकरण, रामलाल रौतेले अध्यक्ष हैं कोल विकास प्राधिकरण के, रफत वारसी ये अध्यक्ष हैं हज कमेटी के। और आप देखें निम्नलिखित निगम मंडल प्राधिकरण आयोग कमेटी बोर्ड के अध्यक्षों को तथा कैबिनेट मंत्री उपाध्यक्षों को राज्य के राज्य मंत्री का दर्जा दिया गया। इसमें नंदराम कुशवाहा हैं उपाध्यक्ष हैं राज्य पशुधन कुक्कुट विकास निगम के, सुनील पांडे उपाध्यक्ष हैं भोपाल विकास प्राधिकरण के, अनिल अग्रवाल लीली ये उपाध्यक्ष हैं भोपाल विकास प्राधिकरण के और राकेश गोलू शुक्ला ये उपाध्यक्ष हैं इंदौर विकास प्राधिकरण के। चलिए तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इस तरह से आप देखेंगे कि मार्च 2023 में जो घटनाएं मध्य प्रदेश में घटी हैं उनका भी एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। आप लोग पढ़ते रहिए, इंजॉय करते रहिए, मेहनत करते रहिए और आपके कोई सवाल हो मेरे लिए, सुझाव हो तो आप लोग ज़रूर बता सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग अप्रैल 2023 में मध्य प्रदेश की जो घटनाएं रहेंगी उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे।